नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। दोस्तों, ये जो हमारा क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, ये हमारा U P R V U N L T G T two का दोस्तों पेपर है, जो कि 21 और 22 दिसंबर को जो पेपर हुआ था उसका दोस्तों यहाँ पर देखिए जो पेपर हुआ था जो 21 दिसंबर 2022 को, ये मॉर्निंग शिफ्ट का दोस्तों ये पेपर है, U P R V U N L T G T two का पेपर है। देख सकते हैं यहाँ पर T G T T G two electrical, तो UPRVUNL का है दोस्तों। इसमें देखिए क्वेश्चन किस तरह के पूछे गए थे, इसका हम लोग देखेंगे यहाँ पर। देखिए यहाँ पर डोमेन नॉलेज सबसे पहले यानी कि टेक्निकल क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि स्वच्छ नए लैंप और फिटिंग वाले प्रदीप्ति और कार्यशील स्थिति के अंतर्गत प्रदीप्ति के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो इसे कहते हैं मेंटेनेंस फैक्टर। तो मेंटेनेंस फैक्टर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर कि यह एक यंत्र है, एक यंत्र में जब सूचक यानी कि पॉइंटर अपनी अंतिम स्थिति में निष्क्रिय तरीके से धीरे धीरे गतिमान होता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो धीरे धीरे जब गतिमान होगा दोस्तों तो इसे हम लोग कहेंगे ओवर डैम्प। ठीक, तो ओवर डैम्प यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं कि जब किसी व्यक्ति को बिजली का झटका लगता है और उसके शरीर में धारा 200 मिली एम्पियर और 500 मिली एम्पियर के बीच होती है तो क्या होगा? तो सुनिश्चित मौत होगा दोस्तों। ठीक, देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए चौथा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं कि डीसी मशीनों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य कथन ये है कि बिना किसी संरचनात्मक परिवर्तन के डीसी जनरेटर का उपयोग डीसी मोटर के रूप में किया जा सकता है और इसके विपरीत भी संभव है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि अनुनाद आवृत्ति के ऊपर प्रचालित श्रेणी अनुनाद परिपथ के लिए निम्न में से कौन सा सत्य है? तो देखिए अनुनाद आवृत्ति के ऊपर प्रचालित श्रेणी अनुनाद परिपथ के लिए निम्न में से जो सत्य कथन है वो है कि शक्ति गुणक पश्चवर्ती और एकांक से कम होता है। ठीक, तो यहाँ पर दोस्तों ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन है, यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से कौन सी अभिलाक्षणिक लैप वाइंडिंग के लिए सही नहीं है? तो देखिए ये है कि बैक पिच फ्रंट पिच के बराबर होता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सातवां क्वेश्चन है कि यंत्रों में गुरुत्व नियंत्रण यानी कि ग्रेविटी कंट्रोल का क्या लाभ है? तो देखिए यंत्रों में ग्रेविटी कंट्रोल का जो लाभ है यह कि यह श्रांति यानी कि फटिग से मुक्त होता है। ठीक, आठवां क्वेश्चन यहाँ पर है कि बिना जानकारी के, बिना सुरक्षा सावधानी के, बिना अथॉरिटी के, बिना सुरक्षा उपकरणों के मशीनों से कार्य करते समय दुर्घटनाएं हो सकती हैं, यह किस दुर्घटना के अंतर्गत आता है या किस दुर्घटनाओं के कारण है? तो यह है दोस्तों मानवीय कारण। ठीक, तो मानव की गलतियों के कारण ही होता है। अब देखिए यहाँ पर ये नौवां क्वेश्चन है कि यूनिवर्सल मोटर एक विशेष प्रकार का मोटर है जिससे डॉट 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 चलाने के लिए तैयार किया गया है। तो देखिए यूनिवर्सल जो मोटर है ये एक विशेष प्रकार का मोटर है जिसे कि डीसी और सिंगल फ़ेज़ एसी आपूर्ति पर चलाने के लिए तैयार किया गया है। ठीक, तो यहाँ पर नौवें का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है कि क्यूरी तापमान पर लौह चुंबक का संतृप्त चुंबकीकरण क्या है। तो देखिए क्यूरी तापमान पर लौह चुंबकी का संतृप्त जो चुंबकीकरण है वह दोस्तों शून्य है। अब देखिए ग्यारह नंबर का क्वेश्चन कह रहे हैं यहाँ पर कि लैंप द्वारा उत्सर्जित ज्योति अभिवाह यानी कि ल्यूमिनस फ्लक्स और लैंप द्वारा खपत की गई शक्ति का अनुपात बताइए। तो ये जो अनुपात होगा दोस्तों ये होगा आपका प्रदीप्ति प्रदीप्ति प्रभावकारिता होगा, यानी कि ल्यूमिनस इफिशियन इफिकेसी। ठीक, अब देखिए यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन है कि डीसी मोटर के गति नियंत्रण से संबंधित वार्ड लियोनार्ड विधियों के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। तो इसके लिए जो सत्य कथन है वह कि मोटर एक समान त्वरण के साथ चल सकता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में वैद्युतिक तारों के लिए मानक रंग कोडिंग के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा तार तीन फ़ेज़ प्रणाली में न्यूट्रल तार का निरूपण करता है। तो देखिए न्यूट्रल तार जो होता है दोस्तों वह ब्लैक कलर का होता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर चौदह नंबर क्वेश्चन है कि कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर और capacitor start capacitor run induction motor कितने किलोवाट तक उपलब्ध होते हैं। तो ये देखिए दोस्तों छः किलोवाट तक ये उपलब्ध होते हैं। ठीक, अब देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि जब कार्यस्थल पर आग लग जाती है तो आवश्यक कार्रवाई रेस होती है। रेस का क्या अर्थ है? तो रेस का अर्थ होता है दोस्तों रेस्क्यू, अलार्म, कन्फाइन और इसके बाद होता है इवैक्यूएट। ठीक, और देखिए यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन है कि एक चार ध्रुव तुल्यकाली मोटर को 440 वोल्ट 50 हर्ट्ज आपूर्ति से आपूर्ति दी जाती है, मोटर की तुल्यकाली गति की गणना करें। तो देखिए जो मोटर की तुल्यकाली गति होगी दोस्तों वो होगा 1500 आरपीएम। सो यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि मैग्नेटोमोटिव फोर्स यानी कि चुंबकीय अभि चुंबकीय वाहक बल को कैसे मापा जाता है। तो देखिए चुंब मैग्नेटोमोटिव फोर्स यानी कि चुंबकीय वाहक बल को दोस्तों एम्पियर टर्म में मापा जाता है। तो एम्पियर टर्म यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि आर्मेचर प्रतिक्रिया यानी कि आर्मेचर रिएक्शन के कारण कोई असंतृप्त डीसी मशीन की परिणति किस प्रभाव में होगी। तो यह होगा दोस्तों आपका क्रॉस चुंबकन प्रभाव, तो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब 19 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि ट्रांसफार्मर में कौन सी हानि लोड के समानुपाती होती है या अनुक्रमानुपाती होती है। तो देखिए ट्रांसफार्मर में जो लोड के समानुपाती हानि होती है वह रहता है ताम्र हानि। बीस नंबर क्वेश्चन है कि जब किसी प्रेरण मोटर को चालू किया जाता है तो रोटर की आवृत्ति क्या होती है। तो देखिए जब किसी प्रेरण मोटर को चालू किया जाता है तो जो रोटर की आवृत्ति होती है वह आपूर्ति आवृत्ति के बराबर होती है।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि बंधकों के बिना या उच्च तापीय स्थिरता वाले सिलिकॉन रेजिन के साथ सिरेमिक और क्वार्ट्ज जैसी सामग्री के लिए निर्धारित इंसुलेशन तापमान कितना होता है? तो वह 180 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। 22 नंबर क्वेश्चन है कि स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर की तुलना में निम्न में से कौन सी स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर की सही अभिलाक्षणिकता है? तो यह दोस्तों कि रोटर प्रतिरोध विधि द्वारा गति नियंत्रण संभव नहीं है। अब देखिए यहाँ पर तेईस नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का कोर लेमिनेशन का बना होता है, किसका उपयोग करते हुए लेमिनेशन को एक दूसरे से पृथक किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों वार्निश से। अब देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है कि ये जो फिगर है दोस्तों कौन सा फिगर है? तो यह है दोस्तों आपका डायक का फिगर, ठीक। अब 25 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि एक पदार्थ में वोल्टेज के अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशन के कारण एक सूचक यानी कि पॉइंटर से दूसरे सूचक यानी कि पॉइंटर तक मुक्त आवेशों की शुद्ध गति होती है। इस प्रकार के संचलन यानी कि मूवमेंट को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग कहते हैं दोस्तों विद्युत धारा। अब 26 नंबर क्वेश्चन है कि उच्चतम प्रदीप्ति घनत्व परास के लिए कौन से कार्यों और क्रियाकलापों की अनुशंसा की जाती है? तो ये किया जाता है वर्ण सुमेलन। तो वर्ण सुमेलन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि DC generator armature lap winding में कितने समानांतर पथ होने चाहिए? तो इसमें होते हैं दोस्तों ध्रुवों की संख्या के बराबर होते हैं, ठीक। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि किसके लिए ऑटो ट्रांसफार्मर का उपयोग स्टार्टर के रूप में किया जाता है? तो देखिए स्टार कनेक्टेड और delta connected squirrel cage motor दोनों के लिए दोस्तों हम लोग ऑटो ट्रांसफार्मर का प्रयोग स्टार्टर के रूप में करते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि ये जो फिगर है दोस्तों उपरोक्त प्रत्येक चिन्ह का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो देखिए ये जो दोस्तों ये फिगर है ये आपका फोटो डायोड का फिगर दिया गया है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर तीस नंबर का क्वेश्चन है कि स्वप्रेरकत्व का गुणांक इसके या इसकी किस पर निर्भर करता है? तो देखिए जो सेल्फ इंडक्टेंस होता है, सेल्फ इंडक्टेंस का गुणांक होता है दोस्तों ये सापेक्षिक सॉरी आपेक्षिक पारगम्यता पर निर्भर करता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न कथनों का संदर्भ लें और सही विकल्प का चयन करें। पहला है कि अपराइट ड्रिलिंग मशीन को मध्यम आकार के वर्कपीस यानी कि कारखंड को संभालने के लिए किया जाता है। बी कह रहा है कि अपराइट ड्रिलिंग मशीन को पावर फीड व्यवस्था के साथ आपूर्ति की जाती है। तो यहाँ पर दोनों कथन सत्य हैं, ठीक। अब देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि किस त्रुटि को कम करने के लिए ऊर्जा मीटर की डिस्क के व्यास पर दो छिद्र किए जाते हैं? तो देखिए जो क्रीपिंग एरर होता है, तो क्रीपिंग एरर को दोस्तों कम करने के लिए ऊर्जा मीटर के डिस्क के व्यास को पर छिद्र करते हैं, ठीक। तो दो छिद्र करते हैं क्रीपिंग एरर को कम करने के लिए। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि एक परमाणु की प्रत्येक कक्षा में अनुमत इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है जहां एन क्रमांकित कक्षा है? तो ये होता है दोस्तों आपका टू एन स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी सामग्री की चुंबकीय पारगम्यता को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? तो यह किया जाता है दोस्तों चुंबकीय फ्लक्स घनत्व और चुंबकन बल का अनुपात।
पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि वार्ड लियोनार्ड नियंत्रण विधि में डीसी मोटर की गति को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इसके आर्मेचर में परिवर्तनीय वोल्टता देने के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी ऑटो ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाइंडिंग में ब्रेक यानी कि भंजन हो जाए तो क्या होगा? तो ये क्या होगा दोस्तों? तो प्राइमरी साइड से सेकेंडरी साइड लोड तक पूर्ण वोल्टता उपलब्ध होगी। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट यानी कि चल कुंडली यंत्र द्वारा एसी वोल्टता को क्यों नहीं मापा जा सकता? तो पॉइंटर का विक्षेप आपूर्ति की ध्रुवता पर निर्भर करता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि विशिष्ट प्रतिरोध हमेशा मानक तापमान पर निर्दिष्ट होता है या आमतौर पर कितना होता है? तो ये होता है दोस्तों 25 डिग्री सेल्सियस पर। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत परिपथों में फ्यूज के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह कि जब तार के निर्धारित मान से अधिक धारा प्रवाह हो तो फ्यूज को पिघलना नहीं चाहिए। चालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए और सही उत्तर चुनिए। यहाँ पर कह रहा है कि लेड एसिड बैटरी चार्ज करने पर एनोड चॉकलेट ब्राउन भूरा हो जाता है, सही है। दूसरा कह रहा है कि लेड एसिड बैटरी चार्ज करने पर कैथोड ग्रे स्लेटी हो जाता है, तो ये भी सही है। तो ए और बी दोनों सत्य हैं। अब इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है नीचे दिए गए अलग अलग प्रकार के लैंपों में किसकी जीवन काल सबसे कम होती है? तो हैलोजन लैंपों का जो जीवन काल होता है दोस्तों वह बहुत कम होता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि डीसी सीरीज मोटरों को किसके द्वारा चालू किया जाता है? तो देखिए डीसी सीरीज मोटरों को दोस्तों जो चालू किया जाता है यह दो पॉइंट स्टार्टर के द्वारा चालू किया जाता है। ट्रांसफार्मर में ब्रीदर का कार्य क्या है? तो देखिए ट्रांसफार्मर में ब्रीदर का जो कार्य है वो है कि वायु से नमी को अवशोषित करना। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि सेल्फ प्रकार के ट्रांसफार्मर में कितने अंग होते हैं या लिम्ब होते हैं? तो सेल्फ प्रकार के ट्रांसफार्मर में दोस्तों तीन लिम्ब होते हैं। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि परिपथ से गुजरने वाली प्रत्यावर्ती धारा I equal to दो सौ साइन तीन सौ चौदह दशमलव दो टी है, जब टी इक्वल टू जीरो दशमलव जीरो दो सेकंड तो धारा तात्क्षणिक मान कितना होगा? तो ये होगा दोस्तों जीरो एम्पियर। छियालीस नंबर यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि भूसंपर्कन यानी कि अर्थिंग की आवश्यकता के लिए निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? तो ये है कि मृदा की प्रतिरोधकता बढ़ाने के लिए। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सेल प्राथमिक सेल नहीं है? तो लिथियम आयन सेल दोस्तों आपका प्राथमिक सेल नहीं है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक संधारित तीन सौ तीस सेंटीमीटर गुणे पचास सेंटीमीटर आकार की दो चाल की धातु प्लेटों से निर्मित किया गया है, जो एक दूसरे से छः एम एम की दूरी पर रखी गई हैं। शुष्क वायु का उपयोग केवल इनकी एकमात्र प्रवैद्युत सामग्री के रूप में किया जाता है। तो संधारित की धारिता क्या होगा? तो 221 पिको फैराड होगा। उनचास नंबर क्वेश्चन है डीसी शंट मोटर का गति नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए डीसी शंट मोटर का जो गति नियंत्रण किया जाता है वह अभिवाह नियंत्रण विधि यानी कि फ्लक्स कंट्रोल मेथड के द्वारा किया जाता है। पचास नंबर क्वेश्चन है कि यहाँ पर कि ये जो है फिगर, इसमें कह रहा है कि धारा I one का मान ज्ञात करना है। यहाँ पर जो धारा I one था इसका मान आएगा दोस्तों सात एम्पीयर, आने वाली धारा इक्वल टू जाने वाली धारा से निकाल लेंगे। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि एलईडी की श्रृंखला में एक बात की पुष्टि की जाती है कि यदि कोई एलईडी खुला परिपथ बना रही है, दोषपूर्ण एलईडी का पता लगाने के लिए निम्न में से कौन सा मीटर सबसे उपयुक्त है? तो डिजिटल मल्टीमीटर सबसे उपयुक्त माना जाएगा। बावन नंबर क्वेश्चन है कि यदि सीरीज वाइंडिंग द्वारा उत्पादित चुंबकीय फ्लक्स शंट फील्ड वाइंडिंग द्वारा उत्पादित फ्लक्स की सहायता करता है तो डीसी जनरेटर का को क्या कहा जाता है? तो कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर कहा जाता है। तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में कोरोना प्रभाव के गठन से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह जो सत्य नहीं कथन है वो है कि ठोस चालक की सतह अनियमित होती है और इसीलिए स्टैंडर्ड चालक की तुलना में अधिक कोरोना उत्पन्न करता है। ठीक, चौवन नंबर क्वेश्चन है कि पंद्रह मीटर गुणा पंद्रह मीटर आकार के एक यानी कि पंद्रह गुणे पंद्रह मीटर आकार के एक हॉल को 40 लक्स से प्रदीप्त किया जाना है। यदि लैंप दक्षता 60 ल्यूमेन पर वाट है तो उपयोगिता गुणांक दशमलव छः है। कैंडल शक्ति अवक्षय 25 परसेंट तो आवश्यक कुल वाट क्षमता ज्ञात कीजिए। तो ये होगा दोस्तों एक किलो वाट। पचपन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प कला कोण छोटा होने पर लैंडिस एवं जाइटर ट्राई वेक्टर मीटर में गियर को चलाता है? तो रहता है किलोवाट हावर मीटर। अब देखिए यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि जब डीसी जनरेटर के चुंबकीय उत्क्रमण में वृद्धि होती है तो किस हानि में तेजी से वृद्धि होगी? तो ये होगा दोस्तों भंवर धारा हानि। संतावन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से पदार्थ विद्युत मापन रेंज बढ़ाने के लिए गुणक के रूप में उपयोग करने के लिए सबसे उपयुक्त होती है? तो ये रहता है मैग्नीन और कॉन्स्टेंटन। अंठावन नंबर क्वेश्चन है कि line force field resistance choke coil transformer उपरोक्त आकृति में दर्शाए गए तड़ित यानी कि लाइटिंग अरेस्टर के प्रकार की पहचान करें। तो ये जो लाइटिंग अरेस्टर है ये हार्न गैप अरेस्टर है। ठीक, 59 नंबर क्वेश्चन है कि शिखर मान, आरएमएस मान और ज्यावक्रीय धारा का औसत मान दो एक दशमलव चार एक चार एम्पियर, एक दशमलव दो सात दो एम्पियर है। फॉर्म फैक्टर की गणना करें तो फॉर्म फैक्टर होगा दोस्तों एक दशमलव एक एक एम्पियर।
साठ नंबर क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ छप्पन के इंडियन इलेक्ट्रिसिटी नियम 79 के अनुसार जहां निम्न या मध्यम वोल्टता लाइनें और सर्विस लाइनें किसी इमारत के पास से होकर गुजरती हैं, जहां क्षैतिज अंतराल कितना होना चाहिए? तो चार फीट होना चाहिए। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, किसकी स्थिति में प्रतिरोध का ताप गुणांक ऋणात्मक होता है? तो देखिए विद्युत अपघट्य की स्थिति में प्रतिरोध का जो ताप गुणांक होता है वह ऋणात्मक होता है। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है कि एक प्रतिरोधक में चार बैंड कलर कोडिंग हरा, नारंगी, पीला और सिल्वर है। प्रतिरोध प्रतिरोधक के मान की गणना करें तो ये होगा पाँच सौ तीस kilo ohm plus minus दस percent. Sixty three number question है कि ट्रांसफार्मर का प्रतिशत वोल्टता विनियमन ज्ञात कीजिए जब शून्य लोड पर सेकेंडरी टर्मिनल वोल्टता वी ट्वेंटी है और नियत लोड पर सेकेंडरी टर्मिनल वी टू है, तो ये होगा वी टू वी ट्वेंटी यहाँ पर minus V two by V two into hundred. Sixty four number question है कि तैंतीस किलो वोल्ट और छाछठ किलो वोल्ट की रेंज में प्रचालन वोल्टता वाली प्रणाली के लिए किस प्रकार की केबल की आवश्यकता होती है? तो एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल की आवश्यकता होती है तैंतीस से छाछठ केवी तक के लिए। विभिन्न परावैद्युतों की परतों का उपयोग करके किसी केबल में परावैद्युत प्रतिबल में एकरूपता प्राप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे केबल की कैपेसिटेंस ग्रेडिंग कहते हैं। छाछठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लैंप का ल्यूमेन पर वाट उच्चतम है? तो देखिए जिस लैंप का ल्यूमेन पर वाट उच्चतम है तो वह लो प्रेशर सोडियम लैंप है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि 40 केवीए सिंगल फेज ट्रांसफार्मर में प्राइमरी पर 400 फेरे हैं और सेकेंडरी पर 100 फेरे हैं। प्राइमरी चौवालीस सौ चालीस वोल्ट पचास हर्ट्ज आपूर्ति से संबद्ध है। अधिकतम फ्लक्स का मान निर्धारित कीजिए तो ये होगा जीरो दशमलव जीरो पाँच वेबर। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्न टेंशन केबल की वोल्टेज सीमा कितनी होती है? तो एक हज़ार वोल्ट तक होती है। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि कथनों को पढ़ें और capacitor start capacitor run single phase induction motor के लिए सही विकल्प का चयन करें। तो ये देखिए कह रहे संधारित कैपेसिटर मुख्य वाइंडिंग से जुड़ा होता है, गलत है। प्रणाली में सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है, ये भी गलत है। तो दोनों कथन गलत हैं, यानी कि असत्य हैं। ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा वहाँ पे। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, यदि डी फ्यूज के रूप में उपयोग किए जाने वाले गोल तार का व्यास है और के फ्यूजिंग स्थिरांक है और फ्यूज करंट ज्ञात कीजिए, तो ये होगा दोस्तों I equal to K D का पावर वन पॉइंट फाइव। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि बारह pole lap wound DC generator में आर्मेचर चालकों की संख्या अड़तालीस है, तो पोल पिच यानी कि ध्रुव अंतराल ज्ञात कीजिए। तो ये होगा दोस्तों आपका फोर। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, तो six pole wave connected armature में 300 चालक हैं और 1000 आरपीएम पर चलते हैं। यदि उपयोगी फ्लक्स प्रति पोल जीरो दशमलव जीरो चार वेबर है तो उत्पन्न ईएमएफ ज्ञात कीजिए, तो ये होगा 600 वोल्ट। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, ये जो मैं पीडीएफ पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोग यहाँ पर जो Objective Center लिखा हुआ देख रहे हैं, इसी नाम से आपको टेलीग्राम पर सर्च करना है। तो वहाँ पर Objective Center का जो ऑफिशियल जो टेलीग्राम चैनल है और ग्रुप पीछे डाल देंगे तो ग्रुप भी आ जाएगा। तो चैनल और ग्रुप दोनों को ज्वाइन कर लेना है और उसे जैसे ज्वाइन करेंगे इसके बाद आपको होम पेज पर जाके आपको फाइल्स का एक सेक्शन दिखेगा, वहाँ से जाके आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप उस लिंक के थ्रू ओपन नहीं हो पा रहा है अगर वो टेलीग्राम, तो आप लोग सर्च करिए Objective Center यहाँ पर जो लिखा है इसी नाम से। ठीक, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि ये जो फिगर है दोस्तों, ये दोस्तों कह रहा है यहाँ पर कि कौन सा उपकरण है, तो ये दोस्तों आपका सीलिंग फैन उपकरण है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि which of the following is not one of the method employed for soldering, तो होगा टार्च सोल्डरिंग। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर अस्थायी बहुकंपित्र में निम्न और उच्चतम निर्गम की अवस्था क्या होती है, तो ये होता है दोनों अवस्थाओं में से कोई भी स्थिर नहीं होती है। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि आकृति में दर्शाए गए डीसी जनरेटर का नाम बताइए। तो दोस्तों ये जो डीसी जनरेटर है ये आपका है दोस्तों साठ शंट डीसी कंपाउंड जनरेटर। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि भूसंपर्क तार के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, तो दोष धारा भूसंपर्क तार से होकर प्रवाहित होती है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन शक्ति गुणक यानी कि पावर फैक्टर की सही परिभाषा नहीं है, तो यह कि शक्ति गुणक को एसी परिपथ में धारिता प्रतिघात और प्रेरणिक प्रतिघात के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि डिजिटल सीआरओ के निवेश प्रवर्धक का आउटपुट किस रूप में होता है, तो द्विआधारी रूप में होता है। अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन कमानी नियंत्रण माप नियंत्रण माप यंत्रों में नियंत्रण बल के रूप में प्रयुक्त की तुलना में गुरुत्वाकर्षण नियंत्रण के संबंध में सत्य है, तो यह माप यंत्र पूरी तरह से चौरस होना चाहिए। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि चित्र में ये जो फिगर दिखाया गया कह रहा है आकृति संदर्भ बजर गेट और नाइफ स्विच उपरोक्त आकृति डोर अलार्म सर्किट है, तो यक्स क्या है, यहाँ पर जो यक्स है दोस्तों ये आपका सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर है, एस सी आर।
ये जो फिगर है दोस्तों, कह रहे हैं यहाँ पर resistor, cam, bell crank mechanism, spring, spindle, scale, bevel gear, pointer, ये किसका वर्णन करती है? तो देखिए यहाँ पर दोस्तों ये जो फिगर है दोस्तों, ये जो वर्णन करती है ये मर्ज प्राइस डिमांड इंडिकेटर का प्रयोग का वर्णन करती है, ठीक, यह फिगर है। तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले आवरण किससे बनाए जाते हैं? तो देखिए पान पॉलीविनाइल क्लोराइड के बनाए जाते हैं, ठीक। चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि साधारण विद्युत कनेक्शन में पारंपरिक धारा प्रवाह बताएं, तो यह धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल तक। पचासी नंबर क्वेश्चन है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार दाहिने हाथ की तर्जनी अंगूठा और मध्यमा एक दूसरे से परस्पर समकोण पर होती है, तो तर्जनी क्या बताती है? तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है। छियासी नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत धारा किसी परिपथ में विद्युत आवेश का प्रवाह होता है, निम्नलिखित कथनों का संदर्भ लें और सही विकल्प का चयन करें। तो देखिए यहाँ पर है कि पहला कि आवेश ऋणात्मक रूप से आवेशित इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा कि आवेश धनात्मक आवेश वाहक हो सकते हैं जिसमें प्रोटॉन और धनात्मक आयन शामिल होते हैं, ये भी आपका सही है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि और भी दोनों सत्य हैं। सतासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अभिलाक्षणिक विशेषता मॉस्फेट के संबंध में सत्य नहीं है? ये मॉस्फेट धारा नियंत्रित युक्तियां यानी कि डिवाइस हैं। अठासी नंबर क्वेश्चन है कि चिकित्सीय प्राथमिक उपचार में डी आर ए बी का क्या अर्थ है? देखिए डी आर ए बी का फुल फॉर्म है कि डेंजर रिस्पांस एयरवे ब्रीथिंग। अब 89 नंबर क्वेश्चन है कि यहाँ पर जो है इसमें दोस्तों आपको आर का मान बताना था, आर का मान आएगा दोस्तों दो दशमलव एक एक ओम। नब्बे नंबर क्वेश्चन है कि स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के लिए जो कथन सत्य है वह कि इसमें उच्च टार्क स्टार्टिंग टार्क और निम्न स्टार्टिंग करंट होता है। 91 नंबर क्वेश्चन है, जब एक प्रवैद्युत यानी कि डाई इलेक्ट्रिक एसी वोल्टेज के अधीन होता है तो पदार्थ द्वारा विद्युत ऊर्जा अवशोषित की जाती है, इस ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो प्रवैद्युतिक हानि कहते हैं। 92 नंबर क्वेश्चन है कि यूजेटी में नैज प्रतिरोध अनुपात का मान कितना होता है? तो ये होता है जीरो दशमलव पाँच से जीरो दशमलव आठ तक। 93 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विद्युत चुंबकीय प्रेरण का कौन सा नियम न्यूटन के गति के तीसरे नियम का पालन करता है? तो ये रहता है दोस्तों लेंज का नियम। और घटकों को पीसीबी से सोल्डरिंग करते समय सोल्डरिंग पदार्थ का कौन सा संयोजन होता है? तो लेड और टिन का संयोजन होता है। 95 नंबर क्वेश्चन है कि why steel is generally difficult to magnetize, ये होता है ड्यू टू लो परमिएबिलिटी।
96 नंबर क्वेश्चन है कि केबल के लिए ग्रेडिंग किसके द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो ये धारिता ग्रेडिंग और इंटरशीथ ग्रेडिंग। 97 नंबर क्वेश्चन है कि आमतौर पर किस प्रकार के प्रतिरोधों का उपयोग शक्ति परिपथ यानी कि पावर सर्किट में होता है? तो वायर बाउंड प्रतिरोध का प्रयोग पावर सर्किट में होता है। ये जो फिगर है दोस्तों किसको इंगित कर रहा है? तो ये जो फिगर है दोस्तों आपको चेतावनी को बता रहा है। 99 नंबर क्वेश्चन है कि मैक्सवेल का कार्क स्क्रू नियम किसके निर्धारण करने के लिए उपयोगी है? तो मैक्सवेल का जो का जो कार्क स्क्रू नियम है वह दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा यदि विद्युत धारा की दिशा ज्ञात हो। ठीक, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, इसमें परिणामी धारा को ज्ञात करना है, तो ये होगा दोस्तों दो दशमलव सात तीन मिली एम्पियर। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है कि शक्ति यानी कि पावर के मापन के लिए किस वाट मीटर में लोड के साथ स्थिर कुंडली तथा दाब कुंडली को किस प्रकार जोड़ा जाता है? तो स्थिर कुंडली को लोड के साथ श्रेणी क्रम में और दाब कुंडली को आपूर्ति से जोड़ा जाता है। 102 नंबर क्वेश्चन है कि तड़ित निवर्तक यानी कि लाइटनिंग अरेस्टर किसके वैद्युत उपकरणों को तड़ित यानी कि आकाशीय बिजली से बचाता है? ये रहता है तड़ित के उच्च वोल्टता तरंग का भूमि की ओर दिशा परिवर्तन करके। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 103 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस यंत्र का उपयोग बी एच वक्रों को निर्धारित करने के लिए किया जाता है? तो ये रहता है दोस्तों हमारा फ्लक्स मीटर। 104 नंबर क्वेश्चन है, तो ये किसका फिगर है दोस्तों? ओवर डैम्प का। कह रहा है a figure show in deflection with respect to time due to damping force in electric measuring instrument this system A is. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो है दोस्तों सिस्टम ए वाले की बात की है, तो यहाँ पर होगा ओवर डैम्प। 105 नंबर क्वेश्चन है, ड्रिल द्वारा पहले से बनाए गए छिद्र को आकार देने और प्रसज्जन के प्रक्रम को किस रूप में जाना जाता है? तो इससे जाना जाता है रीमिंग के रूप में। अब देखिए 106 नंबर क्वेश्चन है कि सिंक्रोनस मोटर यानी कि तुल्यकाली जो मोटर होता है इसका शक्ति गुणांक या पावर फैक्टर कितना होता है? तो होता है पश्चगामी या एकांक यूनिटी या अग्रगामी हो सक हो सकता है। ठीक, 107 नंबर क्वेश्चन है कि उन वैद्युत खंभों के संबंध में निम्न दिए गए कथनों पर विचार कीजिए, साथ ही सही विकल्प का चयन करें जो निम्न को टेक देने के लिए उपयोग में लिए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विज्ञापन बोर्ड गलत है, टीवी केबल, डेटा केबल सभी गलत हैं, यहाँ पर सभी कथन असत्य हैं। 108 नंबर क्वेश्चन है कि जीरो क्रॉसिंग विकृति किसमें देखी जाती है? तो क्लास बी प्रवर्धक यानी कि एम्पलीफायर में जीरो क्रॉसिंग विकृति देखी जाती है। 109 नंबर क्वेश्चन है कि ये जो फिगर है इसमें देखिए आपका क्या क्या है कि सब सर्किट है, लिंक स्विच है, कटआउट है, उपरोक्त वायरिंग आरेख किस प्रकार की वायरिंग प्रणाली को दर्शाती है? तो ये जो वायरिंग प्रणाली है दोस्तों ट्री सिस्टम है।
110 नंबर क्वेश्चन है कि कथनों को पढ़ें और सर्विस कंडक्टर के आकार के चयन पर विचार करते हुए सही विकल्प का चयन करें। तो देखिए यह उपभोक्ता लोड पर निर्भर करता है, सही है। यह ध्रुवों से दूरी पर निर्भर करता है, ये भी आपका सही है। 111 नंबर क्वेश्चन है कि जब कॉपर स्ट्रिप को भूसंपर्क तार के रूप में उपयोग किया जाता है तब कॉपर स्ट्रिप का न्यूनतम अनुप्रस्थ काट कितना होना चाहिए? तो 25 एम एम गुणे एक दशमलव छः एम एम होना चाहिए। 112 नंबर क्वेश्चन है कि सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर क्या हो सकता है? तो यह हो सकता है दोस्तों उत्तेजित वोल्टता या उत्तेजित धारा हो सकता है। 113 नंबर क्वेश्चन है कि single phase induction type energy meter में किस बैंड का कार्य शंट चुंबक द्वारा उत्पादित फ्लक्स को अनुप्रस्थ वोल्टता के साथ बिल्कुल समानांतर समकोणांतर में लाना है? तो यह है कॉपर शेडिंग बैंड। अब देखिए 114 नंबर क्वेश्चन है कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर की तुलना में थ्री फेज ट्रांसफार्मर के लिए कहाँ केवीए रेटिंग समान होती है? निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह है दोस्तों कि यह अधिक जगह लेता है। 115 नंबर क्वेश्चन है कि सोल्डरिंग फ्लक्स के बारे में कथनों को पढ़ें और सभी विकल्प का चयन करें। तो यहाँ पर है कि पहला कि जिंक क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड आमतौर पर सोल्डरिंग में इस्तेमाल होने वाले फ्लक्स के उदाहरण, ये बिल्कुल सही है। दूसरे कहने सोल्डरिंग के फ्लक्स का कार्य आबंधन सामग्री के रूप में कार्य करना है, तो ये आपका गलत है। तो पहला सही है, ये वाला सही है, बी वाला गलत है। 116 नंबर क्वेश्चन है किस वोल्टेज बैंड पर नियान हैंड टेस्टर कार्य करता है? तो 100 से 250 वोल्ट पर नियान हैंड टेस्टर कार्य करता है। 117 नंबर क्वेश्चन है कि मॉसफेट में किसका विद्युत क्षेत्र प्रयुक्त होता है? तो चैनल धारा को नियंत्रित करने के लिए गेट धारिता का विद्युत क्षेत्र प्रयुक्त होता है। 118 नंबर क्वेश्चन है कि फ्यूज एलिमेंट की न्यूनतम फ्यूजन धारा और धारा रेटिंग के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग बोलते हैं फ्यूजिंग फैक्टर। अब देखिए 119 नंबर क्वेश्चन है कि दशमलव एक ओम प्रतिरोध का मूविंग कॉयल इंस्ट्रूमेंट चल कुंडली यंत्र 400 मिली एम्पियर का पूर्ण पैमाना विक्षेपण देता है। बताएं कि मोटर का उपयोग 20 एम्पियर तक धारा तक की धारा को मापने के लिए कैसे किया जाता है? तो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो ओम का शंट जोड़ करके। 120 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर के संयोजनों में से एक नहीं हो सकता है? तो यह रहता है सिरेमिक रॉड। 121 नंबर क्वेश्चन है कि मेटल हैलाइड लैंप क्या है? तो देखिए मेटल हैलाइड जो लैंप है दोस्तों गैस डिस्चार्ज लैंप है। 122 नंबर क्वेश्चन है कि उभयनिष्ठ संग्राहक बीजेटी के लिए निवेश प्रतिबाधा और निर्गत प्रतिबाधा क्या होती है? तो उच्च निवेश प्रतिबाधा और निम्न निर्गत प्रतिबाधा होती है।
अब देखिए यहाँ पर ये जो फिगर है, यहाँ पर है कि उपरोक्त चाल बनाम बलाघूर्ण अभिलाक्षणिकताएं इनमें से किसमें देखी जाती हैं, तो ये डीसी सीरीज मोटर में देखी जाती हैं। 124 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी डीसी मोटर परिवर्ती चाल वाले अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त हैं जिसमें मध्यम स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है, जैसे सेंट्रीफ्यूगल यानी कि अपकेंद्री पंप और फैन ब्लोवर। तो यह रहता है दोस्तों डीसी शंट मोटर। 125 नंबर क्वेश्चन है कि परिपथ से गुजरने वाली प्रत्यावर्ती धारा I equal to एक सौ इकतालीस दशमलव चार साइन तीन सौ चौदह दशमलव दो टी है, आर एम एस मान कितना होगा, तो ये होगा दोस्तों आपका 100 वोल्ट यहाँ पर दिया गया है। 126 नंबर क्वेश्चन है कि आर्मेचर अनुक्रिया के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो यह कि आर्मेचर फ्लक्स मुख्य फ्लक्स के प्रबल बनाता है। इलेक्ट्रिक आयरन यानी कि विद्युत स्त्री के सिद्धांत पर कार्य करती है, तो उसमें प्रभाव के सिद्धांत पर विद्युत स्त्री कार्य करती है। 128 नंबर क्वेश्चन है कि सोल्डरिंग के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो यह एक उच्च तापमान वाली सेवा के लिए सोल्डर किए हुए जोड़ उपयुक्त हैं। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी चुंबकीय सामग्री निश्चित क्रांतिक तापमान के नीचे दीर्घ पराचुंबकीय क्रम को प्रदर्शित नहीं करती है, तो यह रहता है अनुचुंबकत्व। 130 नंबर है कि इंसुलेशन सामग्री में निम्न में से कौन सा गुण वांछनीय नहीं है, तो निम्न प्रवैद्युत सामर्थ्य वांछनीय नहीं है। 131 नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश परिपथ के लिए कॉपर केबल का न्यूनतम आकार कितना होना चाहिए, तो एक दशमलव एक दो एम एम होना चाहिए। 132 नंबर क्वेश्चन है कि यदि बायस यानी क्यू पॉइंट को लोड लाइन के मध्य बिंदु के निकट के रूप में सेट किया जाता है तो यह क्लास ए का प्रवर्धक कहलाएगा। 133 नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर में निम्न हानियों में से किसे परिवर्ती हानियों के रूप में जाना जाता है, तो ताम्र हानि को परिवर्ती हानि के रूप में जाना जाता है। 134 नंबर क्वेश्चन है कि वातावरण से ट्रांसफार्मर में नमी के प्रवेश को फिल्टर करने के लिए निम्न में से किस घटक का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए ब्रीदर का प्रयोग किया जाता है। 135 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी एक ऐसी शंट आवश्यकता नहीं है जिसका उपयोग मापन रेंज बढ़ाने के लिए किया जाता है, तो यह रहता है उच्च तापीय विद्युत स्थैतिक बल। 136 नंबर क्वेश्चन है, जब कंपास को स्वतंत्र रूप से समतल में लटकाया जाता है तो यह पृथ्वी की सतह के समानांतर नहीं होता है बल्कि क्षैतिज के साथ एक कोण बनाता है। इस कोण को क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है चुंबकीय सुई की नति। 137 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विकल्प मोटर को स्व विनियमन मोटर बनाता है, तो यह रहता है पश्च ईएमएफ। 138 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन डीसी पावर की तुलना एसी पावर से करने के संबंध में सत्य नहीं है, तो यह है कि डीसी की तुलना में एसी में ट्रांसमिशन के दौरान पावर हानि अधिक होती है। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सर्किट ब्रेकर की परिचालन अवधि और फ्यूज की प्रचालन अवधि की तुलना है, तो यह दोस्तों कि फ्यूज की प्रचालन अवधि सर्किट ब्रेकर की प्रचालन अवधि की तुलना में बहुत कम होती है। 140 नंबर क्वेश्चन है, यांत्रिक गुणों और तापमान प्रतिरोध में सुधार करने के लिए सोल्डर को अन्य मिश्र धातु तत्वों में मिश्रित किया जाता है, जानिए कि पहचानिए कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो वह है दोस्तों रेडियम।
एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक्सपल्सन टाइप प्रोत्कर्ष प्रग्राही यानी कि सर्ज अरेस्टर को किस रूप को और किस नाम से जानते हैं? तो ये जानते हैं दोस्तों प्रोटेक्टर ट्यूब अरेस्टर के नाम के नाम से। एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन की सीरीज मोटर में शाफ्ट बल आघूर्ण शाफ्ट बल आघूर्ण आर्मेचर बल आघूर्ण से कम होता है क्यों? तो ये होता है स्ट्रे लॉस के कारण। इलेक्ट्रिकल वायरिंग के लिए फिटिंग की ऊंचाई के संबंध में उस कथन के चयन किए जी जो सत्य नहीं है। तो यह है कि light plug, power plug, telephone socket, intercom socket, TV socket फर्श से एक दशमलव पाँच मीटर ऊपर होना चाहिए। एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि बीजेटी के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यह दोस्तों कलेक्टर रीजन में मादन स्तर उत्सर्जक के मादन स्तर की तुलना में थोड़ा अधिक है। अब देखिए यहाँ पर एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि बेसिक डी आर्सोनवल गैल्वेनोमीटर के यंत्र के साथ समानांतर क्रम में एक छोटा प्रतिरोध जोड़कर अमीटर में परिवर्तित किया जा सकता है। इस प्रतिरोध को हम लोग क्या कहते हैं? तो शंट कहते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि पूरी तरह से चार्ज निकिल कैडमियम सेल के लिए प्रति सेल ईएमएफ ज्ञात कीजिए, तो होगा एक दशमलव चार वोल्ट। अगला क्वेश्चन है कि एक सौ सैंतालीस नंबर डीसी मशीन की आर्मेचर में लेमिनेशन क्यों होते हैं? तो ये भंवर धारा हानि को कम करने के लिए डीसी मशीन के आर्मेचर को लेमिनेटेड करते हैं। एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न दिए गए दो कथनों को पढ़ें और एमजी सेट के लिए सही विकल्प का चयन करें। तो ये देखिए कह रहा है कि पहला inter, induction motor generator set उत्क्रमणीय नहीं होता, बिल्कुल सही है। दूसरा कि बहुत उच्च लोड पर तुल्यकालीन मोटर जनरेटर सेट तुल्यकालन से बाहर हो जाता है, दोनों कथन सत्य हैं। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है कि जब पीली एलईडी लाइट चालू यानी कि ऑन होती है तो स्वचालित वोल्टेज रेगुलेटर में फ्लैश करती है, तो यह इंगित करती है कि रेगुलेटिंग विलंब स्थिति में और निर्गत में विलंब होगा। 150 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं कि तुल्यकालीन मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का उपयोग क्या होता है, तो ये होता है प्रवर्तन बल आघूर्ण प्रदान करने के लिए, ठीक। तो यहाँ पर 150 का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर पूरा टेक्निकल खत्म होता है। जो यूपी पीसी यू सॉरी ये जो पेपर है यू दोस्तों uprvunl का पेपर है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं 21 दिसंबर 2022 का सेकंड फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। और सेकंड शिफ्ट का दोस्तों जो लोग पेपर नहीं देखे हैं उसका दोस्तों जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख लीजिए, ठीक। तो ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था, सेकंड शिफ्ट का जो पेपर का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप जाके देख लीजिए। जिनको पीडीएफ चाहिए पीडीएफ आप टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर जो Objective Center लिखा है इसी नाम से आपको सर्च करना है टेलीग्राम पर, और वहाँ पर टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा और फाइल्स वाले सेक्शन में जाके अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।